प्रयागराज में एक तरफ जहाँ मेला प्रशासन बाहर से आए हुए श्रद्धालुओं के लिए हर सुविधा मुहैया करा रहा है, वहीं दूसरी ओर मेला क्षेत्र में देश दुनिया से आए हुए संत महात्मा धर्म के क्षेत्र में अलग अलग कार्य कर रहे हैं। इसी दौरान हिमालय बद्रीनाथ से आए हुए संत शहीदों की याद में यज्ञशाला का आयोजन कर रहे हैं। पंडाल के अंदर कुल 108 यज्ञीय हवन कुंड बन रहे हैं। यहाँ देश के लिए अपनी जान गंवाने वाले शहीद जवानों के परिवार इस यज्ञशाला में शामिल होकर पूजन पाठ करेंगे।
सबको आप लोगों ने बहुत अच्छे अच्छे साधु संत महात्माओं के दर्शन घर बैठे ही करवा देने हैं लोगों को। तो ये बहुत बड़ी भाग्यशाली लोग होंगे वो जो घर बैठे भी दर्शन करेंगे और यहाँ पर जो आएँगे वो भी भाग्यशाली होंगे। तो हमारा जो पंडाल है ये शहीदों की याद में हम लोग जो हैं अति विष्णु महायज्ञ करते हैं। भारत के अमरवीर शहीदों की याद में अति विष्णु महायज्ञ करते हैं। इस यज्ञशाला में जगह जगह से तीर्थों की मट्टी वगैरह लाते हैं और पुष्प लाते हैं और हर जगह जगह तीर्थों में जाकर के जितने भी तीर्थ के जितने भी इष्ट देव हैं, जो देवी देवता हैं, उनको हम लोग जो है निमंत्रण देते हैं और निमंत्रण दे करके उनको पुष्प के रूप में वहाँ से ला करके यज्ञशाला में स्थापित करते हैं, जिससे ये पैसे भी तो ये हमारा जो धरती है प्रयागराज, ये बहुत बड़ा महान तीर्थ है, दुनिया का सर्व सर्वश्रेष्ठ धाम माना जाता है ये प्रयागराज जो है बहुत बड़ा। तो उसमें और तीर्थों को भी जब बुलाया जाता है और इस यज्ञशाला में हम लोग जो हैं आवाहन करके प्रतिष्ठा करते हैं, तो ये और ज़्यादा सभी देवी देवताओं की भूमि है ही है और बन जाती है। तो इस यज्ञशाला में उन वीर नौजवानों को याद किया जाता है जिन्होंने अपने देश के खातिर प्राणों की आहुतियां दी और बलिदान दिया अपने देश के खातिर। तो हम लोग उनको याद करते हैं, उनको समर्पित करते हैं ये अति विष्णु महायज्ञ। और इस यज्ञ में सौ कुंड बन रहे हैं हवन कुंड के लिए, जो हवन करने के लिए जो बड़े बड़े विद्वान आएंगे वो बैठेंगे। और इस यज्ञ में जो शहीद हुए हैं उनके परिजन, उनके परिवार के लोगों को आमंत्रित करके अभी फिर मैं गया हुआ था, लोगों को उनके घर घर तक जाते हैं और निमंत्रण देते हैं और उनको हमारे जितने भी संगत के लोग हैं, हमारे जो कार्यकर्ता हैं वो लेकर के आते हैं और इस यज्ञशाला में बैठा करके हवन करवाते हैं उनसे और हवन करवा करके उन हो जाएगा और लगातार एक महीना चलेगा पूरा। तो इस यज्ञ में जो जो लोग आपके चैनल के माध्यम से सुन रहे हैं वो आएं, दर्शन करें और उन नौजवान जो देश के लिए जिन्होंने अपने प्राणों की आहुतियां दी उनको हम आप सब मिलकर के यहाँ पे हवन की आहुतियां दें। आप सभी सादर आमंत्रित हैं, सभी आएं।
देखिए, हमारे साथ बालक योगेश्वर दास जी थे, जिन्होंने बताया कि शहीदों के याद में उनके समर्पित पे यहाँ पे यज्ञशाला कुंड आयोजित की जा जा रही है। etv bharat से प्रयागराज, सुमित यादव।